आज हम लोग बात करेंगे BMC के बारे में। BMC का मतलब Bombay Municipal Corporation, जिसको हम लोग बोलते हैं पॉपुलरली, ठीक है, मतलब जिसको आदमी लोकप्रिय ढंग से बोलता है Bombay Municipal Corporation, जिसका कि ये जो है जी, जो आप फोटो देख रहे हैं ये है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का हेड ऑफिस, ठीक है, Bombay Municipal Corporation का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Bombay Municipal Corporation को हम लोग BRIHANMUMBAI Municipal Corporation अब बोलते हैं। पहले उसको बोलते थे Bombay Municipal Corporation, और उसको हम लोग आजकल municipal corporation of greater Mumbai यानी कि MCGM भी बोलते हैं, ठीक है। तो MCGM मतलब कि municipal corporation of greater Mumbai क्या है, ये एक गवर्निंग साइविक बॉडी है। मतलब क्या होता है, जनता के लिए काम करने वाला एक म्युनिसिपल कॉरपोरेशन टाइप का एक बॉडी है जो कि MUMBAI में काम करता है, ठीक है। ये इंडिया का सबसे अमीर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है। मतलब जैसे कि दिल्ली में है DMC Delhi municipal corporation, Deoghar में है देवघर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, ऐसे ही MUMBAI में जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है वो इंडिया का सबसे ज़्यादा अमीर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, जिसको हम लोग BMC बोलते हैं या फिर municipal corporation of greater Mumbai बोलते हैं, ठीक है। MCGM मतलब कि municipal corporation of greater Mumbai, ये क्या काम कराता है, तो जो भी शहर भर में मतलब MUMBAI भर में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब रोड बनवाना, नाला बनवाना, ये सब जो भी काम है वो सब कौन कराता है, यही कराता है MCGM। और क्या कराता है MCGM? MCGM administration कराता है कि मतलब कि अगर कुछ लैंड का, ज़मीन का, जगह का, ये सब का अगर दिक्कत हो गया तो ही तो भी आप BMC में आ सकते हैं। तो इसका गवर्निंग, इसका एरिया कहाँ से कहाँ तक है, ये आपका पूरा MUMBAI सिटी और जो सबर्ब मतलब कि जो अगल बगल का जो जगह है MUMBAI से रिलेटेड, जिसमें कि जो कि शहर से ही जुड़ा हुआ है पर वो एक्चुअल में शहर है नहीं, ठीक है, उसको बोलते हैं हम लोग सबर्ब, सबर्बन जिसको बोलते हैं, वो सबर्ब का भी एरिया MUMBAI में ही आता है, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, MUMBAI कब स्टैब्लिश्ड हुआ था, MUMBAI MUMBAI जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है वो कब इस्टेब्लिश हुआ था, 1888 में, मतलब 1888 ईस्वी में, जब ब्रिटिश राज था उस समय ही BMC का स्थापना हुआ। किस एक्ट से, Bombay Municipal Corporation एक्ट से, ठीक है। जो MUMBAI का म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का जो कमिश्नर होता है वो एक आईएएस ऑफिसर होगा, ठीक है। ये एक मतलब लिखा हुआ है कि वो एक आईएएस ऑफिसर ही होगा। और हर पाँच साल में मतलब क्विनक्वेनियल मतलब हर पाँच साल में इलेक्शंस होगा, ठीक है, इलेक्शंस होता है। और जो इलेक्टेड मेंबर होता है, जो निकल के आता है, जो जीत के आता है, वो वो किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो क्या काम कराता है, तो वो जो नॉर्मल नाला, रोड, ये सब जो बनवाने का काम है, जो सिविक इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, वो सब काम वही का होता है, उसी का होता है, ठीक है। जैसे वार्ड पार्षद जिसको बोलते हैं ना, वो सब जो निकल के जीत के जो आता है, वार्ड पार्षद सब, मेयर सब, उप मेयर सब, वो सब वही काम कराता है, मतलब नॉर्मल जो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम हुआ वो कराना, ठीक है।
और दो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम जल्दी जल्दी कराने का ड्यूटी उसी का होता है, ठीक है। अब एक होता है जो सबसे हेड होगा वो होता है मेयर, ठीक है। तो मेयर कौन बनता है? जो पार्टी नॉर्मली जीतती है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में, ठीक है। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का जब इलेक्शन होता है उसमें जो पार्टी सबसे ज़्यादा वोट लाती है या जो पार्टी नॉर्मली जीतती है उसी का नॉर्मली मेयर बनता है, ठीक है। अभी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में कितना सीट्स है? 227, 227 सीट है, ठीक है। और अभी सबसे ज़्यादा बड़ा पार्टी कौन है? तो SHIV SENA. तो SHIV SENA का अभी मेयर बना हुआ है, ठीक है, क्योंकि सबसे बड़ा पार्टी उसका है। और इसका इलेक्शन का जो टेन्योर होता है वो पाँच साल होता है, मतलब पाँच साल के लिए इसका इलेक्शन वैलिड है और पाँच साल तक ही ये नॉर्मल होता है, फिर पाँच साल के बाद इलेक्शन होगा, ठीक है। तृष्णा विश्वास राव जो है उन 2015 में वो BMC की पहली महिला मेयर थी, तृष्णा विश्वास राव, ठीक है। तो BMC के बारे में इतना इम्पोर्ट इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो था वो आपका इन्फॉर्मेशन लाजमी है, बहुत अच्छा है, इतना ही आपके लिए काफ़ी होगा। और ये आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल गया BRIHANMUMBAI Municipal Corporation का या Bombay Municipal Corporation का, ठीक है। तो आप लोग बताइए कि म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का कमिश्नर कौन होता है कमेंट सेक्शन में, और ये भी बताइए कि Bombay Municipal Corporation जो था, BRIHANMUMBAI Municipal Corporation, वो कौन सा एक्ट से बना और कौन सा ईस्वी में, कौन सा ईयर में बना, ठीक है।